किरचॉफ का प्रथम नियम, देखिए किरचॉफ का प्रथम नियम क्या बताता है, ध्यान से देखिएगा। किसी बिंदु की ओर आने वाली कुल धाराओं का योग, किसी बिंदु की ओर आने वाले कुल धाराओं का योग उस बिंदु से दूर जाने वाले कुल धाराओं का योग के बराबर होता है। देखिए मान लीजिए कोई बिंदु है, समझिएगा, कोई बिंदु है, ये कोई बिंदु है, ठीक है, और यहाँ से कोई आ रही है धारा, ठीक, और यहाँ से मान लीजिए ये आई है और यहाँ I one हो गया, ये आई टू हो गया, और यहाँ से ये आने वाली धाराओं हैं और ये यहाँ से जाने वाली धाराओं हैं, धारा है, ठीक है ना, ये आने वाली धारा है और ये जाने वाली धारा है, ठीक। और तो देखिए ये आने वाले और जाने वाले धारा का जो है योग, यहाँ पर देखिएगा I one plus I two बराबर I three plus I four, ये बराबर होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, देखिए यहाँ पर एक बात है, किरचॉफ के प्रथम नियम को आवेश का संरक्षण के नियम कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, किरचॉफ के द्वितीय नियम, किसी बंद विद्युत परिपथ के प्रत्येक भाग में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा तथा उसके प्रतिरोध के गुणनफल का बीजीय योग परिपथ में लगे कुल विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। देखिए कोई बंद परिपथ है, ठीक है, बंद परिपथ है तो क्या है, इसके भाग में प्रवाहित होने वाले विद्युत धारा, इसमें प्रवाहित होने वाला विद्युत धारा और इसमें प्रतिरोध के गुणनफल के योग में लगे कुल वाहक बल के बराबर होता है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, किरचॉफ का द्वितीय नियम। तो देखिए किरचॉफ का द्वितीय नियम को कहा जाता है संरक्षण का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम का पालन करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विभवमापी यह ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा किसी विद्युत परिपथ के दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर मापा जाता है। यह एक ऐसा यंत्र है दो दो बिंदु के बीच के क्या विभवांतर को मापता है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, हीट स्टोन ब्रिज देखिए हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है, यदि चार प्रतिरोध को लेकर, प्रतिरोध रेजिस्टेंस बोलते हैं, एक यदि हम चार प्रतिरोध को लेकर, ठीक, एक चतुर्भुज बनाए बनाए जाते हैं, ठीक है ना। चार गो प्रतिरोध, मान लीजिए एक गो प्रतिरोध है, दो गो है, ये तीन गो है, ये चार गो प्रतिरोध ले लिए, ठीक, तो चतुर्भुज बना दिए। और दो सम्मुख भुजाओं के बीच, इसके दो सम्मुख मतलब यहाँ और यहाँ, इसके भुजाओं के बीच, इसके बीच में क्या बीच गैल्वेनोमीटर तथा दो सम्मुख भुजाओं के बीच सेल जोड़ दिया जाता है, तो इस व्यवस्था को हीट स्टोन का। देखिए यहाँ पर जी मतलब गैल्वेनोमीटर जोड़ दिया जाता है और इसके दो भुजा है, इसके बीच में क्या जोड़ दिया जाता है, बैटरी जोड़ दिया जाता है। तो इस व्यवस्था को हम लोग क्या बोलेंगे, हीट स्टोन ब्रिज। फिर से समझिएगा, देखिए यदि यदि चार प्रतिरोध को लेकर एक चतुर्भुज बनाए जाते हैं और दो सम्मुख भुजाओं के बीच गैल्वेनोमीटर तथा दो सम्मुख भुजाओं के बीच सेल जोड़ दिया जाता है, इस व्यवस्था को हीट स्टोन ब्रिज कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव। देखिए जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, चालक में मान लीजिए कोई बल्ब है, ठीक है, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, तब वह गर्म होने लगता है, अर्थात विद्युत ऊष्मा में रूपांतरित होने लगता है। इसी को हम लोग कहेंगे विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विद्युत शक्ति। तो देखिए किसी विद्युत परिपथ में विद्युत ऊर्जा के खर्च की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं। दोस्तों इसका एसआई मात्रक होता है, एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक, इसका एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक। अब यहाँ पर देखिएगा विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है और एक वाट बराबर क्या होता है, तो जूल प्रति सेकंड होता है, जूल प्रति सेकंड, जिसको जे जे बटा एस भी बोल देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, देखिए एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है, तो देखिए तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल होता है, ठीक है ना। तो एक कूलम, एक कूलम आवेग एक किलोवाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल होता है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन जो है, कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड। यह ऐसा, यह एक ऐसा प्रतिरोध होता है जो कलर के आधार पर प्रतिरोध का मान ज्ञात किया जाता है। इसके आधार पर हम उपयोग करते हैं। देखिए कलर के ही आधार पर हम उस प्रतिरोध का उपयोग करते हैं कि किस तरह का कलर रहेगा, किस तरह का उसको उपयोग करना है। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा कार्बन प्रतिरोध का कलर है। <clears throat> एक नंबर में देखिएगा काला के लिए जीरो होता है, भूरा के लिए एक होता है, लाल के लिए दो होता है, नारंगी के लिए तीन होता है और पीला के लिए चार होगा, हरा के लिए पाँच होगा और नीला के लिए छः होगा, बैगनी के लिए सात होगा, धूसर के लिए आठ होगा और सफ़ेद के लिए नौ होगा। इस तरह के कार्बन प्रतिरोध कलर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन जो है, ओम का नियम की सीमाएं। देखिए उन पदार्थों में ओम का नियम नहीं लगता है जिनमें प्रतिरोधकता धारा या विभवांतर पर निर्भर नहीं करता है। जैसे में डायोड हो गया, गैल्वेनियम हो गया, आर्सेनियम, ये सब। अगला क्वेश्चन जो है, देखिए एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है? तो देखिए तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल होता है। ठीक है ना, तो एक कुलम, एक कुलम एक किलोवाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल होता है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन जो है, कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड। यह ऐसा, यह एक ऐसा प्रतिरोध होता है जो कलर के आधार पर प्रतिरोध का मान ज्ञात किया जाता है। इसके आधार पर हम उपयोग करते हैं। देखिए कलर के ही आधार पर हम उस प्रतिरोध का उपयोग करते हैं कि किस तरह का कलर रहेगा, किस तरह का उसको उपयोग करना है। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा कार्बन प्रतिरोध का कलर है। <clears throat> एक नंबर में देखिएगा काला के लिए जीरो होता है, भूरा के लिए एक होता है, लाल के लिए दो होता है, नारंगी के लिए तीन होता है और पीला के लिए चार होगा, हरा के लिए पाँच होगा और नीला के लिए छः होगा, बैगनी के लिए सात होगा, धूसर के लिए आठ होगा और सफ़ेद के लिए नौ होगा। इस तरह के कार्बन प्रतिरोध कलर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन जो है, ओम का नियम की सीमाएं, देखिए उन पदार्थों में ओम का नियम नहीं लगता है जिनमें प्रतिरोधकता धारा या विभवांतर पर निर्भर नहीं करता है। जैसे में डाइबोर्ड हो गया, गैलेनियम हो गया, आर्सेनियम, ये।